नमस्कार, एलएलबी थर्ड ईयर के पेपर आर्बिट्रेशन में आज हम चैप्टर टेन स्टार्ट कर रहे हैं। प्रकीर्ण मिसलेनियस, यह सेक्शन 38 से 43 तक है। जैसा कि हर एक एक्ट में इस तरह का एक चैप्टर दिया होता है जिसमें कई ऐसी छोटी-छोटी बातों के संबंध में सेक्शंस बना दी गई होती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शंस होती है और वो पूरे एक्ट को कवर करती है। और जहाँ पूरे एक्ट में कहीं किसी संबंध में प्रावधान नहीं दिया गया है या कोई कंफ्यूजन होता है तो उसका सॉल्व करने के लिए प्रकीर्ण में कई सेक्शंस ऐसे डाल दी जाती है ताकि कार्रवाई आसान रहे और कोई भी वाद विवाद उत्पन्न होता है तो उस संबंध में निपटारा हो सके। तो स्टूडेंट्स, सेक्शन 38 से 43 प्रकीर्ण में हम देखते हैं। सेक्शन 38 से 39 यह डिपॉजिट के संबंध में है चैप्टर, ये सेक्शंस डिपॉजिट्स के संबंध में है, यानी जो खर्चे होते हैं उनको कौन भुगतान करेगा, किस तरह से भुगतान किया जाएगा। ये है सेक्शन 40 में है किसी पक्षकार की मृत्यु होने पर माध्यस्थम करार पर उसका क्या इफेक्ट पड़ता है, यह सेक्शन 40 कहता है। सेक्शन 41 पक्षकार के दिवालियापन के संबंध में प्रावधान करता है। सेक्शन 42 न्यायालय के क्षेत्राधिकार के संबंध में है और सेक्शन 43 लिमिटेशन यानी मियाद से संबंधित प्रावधान करता है। चलिए हम सेक्शन 38 देखते हैं। निक्षेप Deposits यानी जमा। सिंपल से शब्दों में कहें तो इसका मतलब है कि जो मध्यस्थम कार्रवाइयों के खर्चे हैं उन खर्चों को भुगतान करने के लिए ट्रिब्यूनल आदेश देता है और कौन किस तरह से भुगतान करेगा यह सब इस सेक्शन में तय किया गया है। यह सेक्शन कहता है कि जो 31 की सबसेक्शन 8 में जो निर्दिष्ट व्यय थे, जो हमने पढ़े थे कि कार्रवाइयों के संबंध में साक्ष्यों के खर्चे और बहुत सारे प्रशासनिक व्यय वगैरह, वो सब जो खर्चे हैं उनको अग्रिम तौर पर यथास्थिति निक्षेप या अनुपूरक निक्षेप की ऐसी राशि ट्रिब्यूनल तय कर सकता है जिसकी वह उसको सुपुर्द किए गए दावे के संबंध में उपगत होने की प्रत्याशा करता है। समझिए इसको कि ट्रिब्यूनल को जो ये क्लेम, ये दावा दिया गया है उसमें उसे लगता है कि भविष्य में ये खर्चे हो सकते हैं, तो उन खर्चों को जमा कराने के लिए, भुगतान कराने के लिए वह पक्षकार को आदेश दे सकता है। इसमें एक और वर्ड आया, अनुपूरक निक्षेप निक्षेप या अनुपूरक निक्षेप, ठीक है? तो भुगतान करने की आदेश देंगे, साथ ही अनुपूरक निक्षेप के भुगतान का भी वह आदेश देगा। अनुपूरक निक्षेप यानी कि उसे लगता है कि जो राशि पक्षकार ने जमा करा दी है, अब उस राशि से अधिक व्यय होने की संभावना है तो उसे पूरक निक्षेप राशि वह तय करेगा और उस राशि को भुगतान करने के लिए आदेश पारित करेगा। यहाँ यह है कि अगर क्लेम के साथ साथ उसे प्रतिदावा भी ट्रिब्यूनल को सुपुर्द कर दिया गया है तो उस प्रतिदावे के लिए भी वह राशि तय करेगा। तो इसमें वह दावा और प्रतिदावा दोनों के लिए अलग अलग राशि तय करेगा। अब उसकी सबसेक्शन टू में है कि कौन पक्षकार कितना अंश कंट्रीब्यूट करेगा, यानी कितने कितने व्यय में से क्या क्या परसेंटेज का वह भुगतान करेगा। तो ये कहता है कि पक्षकार बराबर बराबर अंश में संदेह करेगा, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी खर्चों का फिफ्टी फिफ्टी परसेंट भुगतान प्रत्येक पक्षकार वहन करेगा, वह भुगतान करेगा। और अगर एक पक्षकार उस खर्च को भुगतान करने में असफल रहता है, वह भुगतान नहीं करता है तो वो दूसरा पक्षकार उस अंश का, उस पार्ट का भुगतान कर देगा। लेकिन यह है कि दूसरा पक्षकार भी उस अंश का भुगतान नहीं करे, तब क्या होगा? तो माध्यस्थम अधिकरण उन माध्यस्थम कार्रवाइयों को या तो निलंबित कर देगा या कार्रवाइयों को समाप्त ही कर देगा। अब देखते हैं कि अगर एंड में कार्रवाई समाप्त हो जाती है, तब उसके व्यय के संबंध में आगे क्या ट्रिब्यूनल को करना है। तो ये कहता है थर्टी एट थ्री कहता है कि यदि मध्यस्थम कार्रवाइयाँ समाप्त हो जाती है तो अधिकरण क्या करेगा, जो व्यय के हिसाब है, जो उसने स्टार्टिंग में व्यय की राशि जमा करवाई है या फिर पूरक व्यय जो जमा करवाया है, उस सब का हिसाब वह पक्षकारों को देगा। और जो राशि खर्च नहीं हुई है उसके संबंध में वह पक्षकारों को वापस लौटा देगा। यानी समझिए उन्होंने पाँच हजार रुपए स्टार्टिंग में व्यय जमा करवा लिया ट्रिब्यूनल ने, उसमें से तीन हज़ार व्यय हुए तो कार्रवाई समाप्त होगी तो वह इसका हिसाब किताब देगा कि तीन हज़ार खर्च हुए हैं और जो खर्च नहीं हुई राशि है दो हज़ार, वह राशि वह पक्षकारों को लौटा देगा। तो इस तरह से सेक्शन थर्टी सेवन में, थर्टी एट में हमने निक्षेप को देखा और थर्टी नाइन सेक्शन हम लियन के संबंध में करेंगे। Thank you so much.